हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने YouTube channel S T tutorial पर स्वागत है। फ्रेंड्स, हम सब C TET, UP TET, super TET सभी टेट एग्जाम के लिए हिंदी का प्रैक्टिस सेट सॉल्व कर रहे हैं, जो ये दूसरा प्रैक्टिस सेट होगा जो आपके आगामी एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। यदि वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी को मिल सके। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं और आज का पहला प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न है, बहुभाषी बहुभाषी कक्षा से क्या तात्पर्य है? तो सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, बहुभाषी कक्षा जो होता है, जिस कक्षा में प्रत्येक बच्चे के घर की बोली को सम्मान दिया जाता हो, वही जो है बहुभाषी कक्षा कहलाता है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। दूसरा प्रश्न है, विषमता की का विपरीतार्थी शब्द है। विषमता का विपरीतार्थी शब्द है, यानी विलोम शब्द पूछ रहा है, तो क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा, समानता। तीसरा प्रश्न है, अल्पता शब्द है, तो कैसा शब्द है? तो अल्पता जो शब्द है वो तत्सम शब्द है, तो ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाएगा। चौथा प्रश्न है, भाषा सीखने का उद्देश्य है, तो सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, भाषा सीखने का जो उद्देश्य है प्रत्येक स्थिति में भाषा का प्रयोग कर पाना, यही भाषा सीखने का पहला उद्देश्य है। पांचवा प्रश्न है, नैदानिक परीक्षण का उद्देश्य है। नैदानिक परीक्षण क्या होता है, इसका क्या उद्देश्य होता है? तो नैदानिक परीक्षण जो होता है वो छात्रों की कमजोरियों का पता लगाता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। छठवां नंबर प्रश्न है, व्याकरण शिक्षण के पाठ कितने प्रकार के होते हैं? व्याकरण शिक्षण के पाठ कितने प्रकार के होते हैं? तो ऑप्शन नंबर आपका सही हो जाएगा डी, तीन प्रकार के होते हैं। पहला होता है औपचारिक, ठीक है, इसको याद भी रखिएगा, इस पे ये भी दे देता, आप पूछेगा कौन सा इसमें से नहीं है, तो औपचारिक है, व्यवहारिक है, ठीक है, औपचारिक, व्यवहारिक, उसके बाद एक है प्रासंगिक, ठीक है, प्रासंगिक, तीन होते हैं। ठीक है, व्याकरण शिक्षण के पाठ जो है तीन प्रकार के होते हैं, औपचारिक, व्यवहारिक और प्रासंगिक। सातवां नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द कमल का पर्याय नहीं है, यानी कमल का पर्यायवाची शब्द इसमें से नहीं है, तो सही उत्तर हो जाएगा आपका वारिद। ठीक है, ये नहीं है, वारिद नहीं है। बा, वारिद किसका होता है? तो वारिद जो, जो होता है वो बादल का होता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा।
यहाँ पे देख लीजिएगा, कमल का जो होता है, ठीक है, कमल का वारिज होता है, ठीक है, और बादल का जो होता है वो वारिद होता है, ठीक है। इसी कन्फ्यूजन के लिए जो है प्रश्न बनाया जाता है, ठीक है। जब वारिज, वारिज आएगा, जय आएगा तो कमल हो जाएगा, ठीक है, और जब वारिद आएगा, द आएगा तो बादल हो जाएगा, ठीक है। तो इस, इन सभी जो है सबको देख लीजिएगा। सरो, कमल का सरोज, जलज, अम्ज, अब्ज, पंकज, अरविंद, पद्म, ठीक है। तो ये सारे याद कर लीजिएगा आप लोग, और इसको भी याद कर लीजिए, ये बहुत बार पूछा गया है इस, इस ऐसे प्रश्न, तो आप लोग इसको अच्छी तरीके से देख लीजिएगा। आठवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग और पुल्लिंग दोनों है? तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा, हार, ठीक है। हार जो है वो स्त्रीलिंग पुल्लिंग में दोनों में यूज किया जाता है। जैसे मान लीजिए कोई लड़की है, कुछ कोई गेम जीती है तो बताया जाता है कि बबीता ने ये हार गई या जीत गई, इसी तरह से बालकों में भी प्रयोग होता है, ठीक है। तो पुल्लिंग स्त्रीलिंग ये दोनों होता है हार, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नौवां नंबर प्रश्न है, कौन सा शब्द भाववाचक संज्ञा नहीं है? नहीं है पूछ रहा है, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा मिठाई नहीं, ये भाववाचक संज्ञा नहीं है। भाववाचक संज्ञा वो होता है जैसे उसके गुण का बोध कराए। जैसे कोई व्यक्ति है तो उसको हम बता दें कि वो बता रहा है कि ये हमारा बुढ़ापा है, बुढ़ापा हुआ, बचपन हुआ, मतलब उसके गुण को व्यक्त कर रहा है, तो वहाँ पे जो है भाववाचक संज्ञा हो जाता है, ठीक है। तो ये मिठाई जो है, ये मिठाई अगर मिठास रहता है, मिठास, ठीक है, मिठास रहता तो वहाँ पे जो है भाववाचक संज्ञा हो जाता है, ठीक है। ये मिठाई है तो ये नहीं हो, चतुराई हो गया, लड़ाई हो गया, उतराई हो गया, ये सब भाववाचक संज्ञा है। संज्ञा <clears throat> जो है पांच प्रकार की होती हैं, देख लीजिए आप लोग। व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, समूहवाचक, द्रव्यवाचक और भाववाचक। व्यक्तिवाचक में कोई एक व्यक्ति का नाम लिया जाता है, जातिवाचक वाचक में कोई किसी जाति का एक नाम लिया, लिया जाता है, जैसे पुस्तक हो गया, पुस्तक एक जाति है तो वहाँ पे जो है पुस्तक क्या हो गया, एक जातिवाचक संज्ञा हो गया। समूहवाचक संज्ञा, समूहवाचक में जैसे भीड़ हुआ, सभा हुआ, तो ये सब जगहों को क्या कहेंगे, समूहवाचक संज्ञा हो गया। द्रव्य, द्रव्यवाचक संज्ञा में जैसे कोई पैमाना हो, एक लीटर दूध, ठीक है, एक किलो चीनी या मतलब कुछ भी हो, वो द्रव्यवाचक संज्ञा में हो जाएगा। और भाववाचक में जब किसी के गुण का जो है भाव व्यक्त किया जाता है तो वहाँ पे भाववाचक संज्ञा आ जाता है, ठीक है। कभी-कभी प्रकार भी पूछ देता है, तो ये पांच प्रकार का होता है, ठीक है। देख लीजिए, <clears throat> जिस संज्ञा, जिस संज्ञा शब्द के पदार्थों की अवस्था, गुण, दोष, भाव या दशा, धर्म आदि का बोध हो, उसे भाववाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे हो गया बुढ़ापा हो गया, मिठास हो गया, बचपन हो गया, मोटापा हो गया, चढ़ाई, थकावट, ऐसे ऐसे जब शब्द आए तो वहाँ पे जो है भाववाचक संज्ञा हो जाता है।
दसवां नंबर प्रश्न है, पद्मावत नामक प्रसिद्ध ग्रंथ के लेखक का नाम क्या है? तो सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, जायसी। ठीक है, मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावत नामक एक ग्रंथ लिखा था। और इसमें देख लीजिए थोड़ा सा, ये पद्मावत जो है हिंदी साहित्य के अंतर्गत सूफी परंपरा का प्रसिद्ध महाकाव्य है। ठीक है, कभी-कभी ये भी पूछ देता है कि ये जो पद्मावत है किस परंपरा का है, तो ये सूफी परंपरा का एक प्रसिद्ध महाकाव्य है। ठीक है, ये एक महाकाव्य है। इसके रचनाकार जो है मलिक मोहम्मद जायसी हैं। दोहा और चौपाई छंद में लिखे गए इस महाकाव्य की भाषा अवधी है। ठीक है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको सभी को ये, ये पूरा आप लोग याद जो है याद रखिएगा। ठीक है, इसमें से कई प्रश्न बन जाते हैं कि दोहा और चौपाई में कौन सा ऐसा महाकाव्य है जो दोहा और चौपाई दोनों में है, तो पद्मावत हो जाएगा। ठीक है, पद्मावत कैसी महाकाव्य है, तो सूफी परंपरा का महाकाव्य है। ठीक है, तो ये सारे जो है पॉइंट्स आप लोग याद रखिएगा। ग्यारह नंबर प्रश्न है, कनक कनक ते शौकुनी मादकता अधिकार, इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यमक अलंकार है। ठीक है, जब एक शब्द दो बार आवे लेकिन उनका अर्थ अलग अलग हो तो वहाँ पे जो है यमक अलंकार हो जाता है। जैसे कनक कनक, एक कनक का अर्थ हो जाएगा सोना, एक कनक का अर्थ हो जाएगा धतूरा। ठीक है, तो ऐसे जहाँ शब्द आए तो वहाँ पे जो है सीधे यमक अलंकार हो जाता है। और देख लीजिए यमक अलंकार, ये, ये, ये यमक शब्द का अर्थ होता है दो। ठीक है, जब एक ही शब्द ज़्यादा बार प्रयोग हो पर हर बार अर्थ अलग अलग आए तो वहाँ पे यमक अलंकार हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यही हम लोग उदाहरण भी उसमें प्रश्न में भी पूछा गया था, तो ऑप्शन नंबर उसमें आपका सही हो जाएगा सी, यमक अलंकार। तो अलंकार के भेद भी आप लोग देख सकते हैं, अलंकार का भेद भी पूछ लेता है। अलंकार को व्याकरण शास्त्रियों ने उनके गुणों को के आधार पर जो है तीन भाग में किया है। ठीक है, शब्दालंकार, अर्थालंकार और उभयालंकार। ठीक है, और हमारे पाठ्यक्रम में जो है शब्दालंकार और अर्थालंकार हैं। ठीक है, तो अगर पूछेगा अलंकार के भेद तो हम लोग दो ही बताएंगे। ठीक है, उभयालंकार को नहीं हमारे सिलेबस में नहीं है। ठीक है, तो शब्दालंकार, अर्थालंकार उनकी जो है दो उपभेद किए, किए हैं। ठीक है, और देख ले सकते हैं आप लोग इसमें शब्दालंकार में अनुप्रास अलंकार, यमक, श्लेष, पुनरुक्त, विप्सा, वक्रोक्त और अर्थालंकार में उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा, मानवीकरण, विरोधाभास, संदेह, अतिशयोक्ति और उप उपमेयोपमा, भ्रांतिमान। ठीक है, तो यही दो हमारे सिलेबस में है, तो इनको जो है याद रखिएगा। बारह नंबर प्रश्न है, कवि बिहारी मुख्यतः किस रसी रस के कवि हैं? तो सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, श्रृंगार रस के कवि थे। ठीक है, बिहारी।
यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यह मुक्तक काव्य है। इसमें जो है सात सौ उन्नीस दोहे संकलित हैं बिहारी सतसई में, ठीक है। बिहारी सतसई जो है कवि बिहारी का था और ये श्रृंगार रस की अत्यंत प्रसिद्ध और जो है अनूठी कृति है। इसका एक एक दोहा जो है हिंदी साहित्य का का एक एक अनमोल रत्न माना जाता है, ठीक है। तो बिहारी सतसई जो है ये पूछता पूछा जाता है कि किसकी रचना है, तो कवि बिहारी का है। और ये कैसा है, तो ये श्रृंगार रस से भरपूर है और इसमें जो है सात सौ उन्नीस दोहे हैं, ठीक है। तो जो बिहारी कवि थे वो श्रृंगार रस के श्रेष्ठ कवि माने जाते थे। तेरह नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द संधि भी है और समास भी है? तो आपका ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी, पंचानन, ठीक है। पंचानन जो है ये इसमें जो है कौन सी संधि होगी, तो इसमें जो है दीर्घ स्वर संधि होगी, ठीक है, दीर्घ होगा। देख लीजिए, पंच धन आनन, ठीक है, अ धन आ, तो यहाँ पे जो है दीर्घ संधि हो जाएगा, ठीक है, पंचानन में। और समास अगर पूछे तो समास में इसमें जो है बहुव्रीहि समास हो जाएगा, ठीक है। पंच धन आनंद, पांच हैं मुख जिसके, अर्थात हनुमान, पंचमुखी हनुमान भी कहा जा सकता है, शिव को भी माना जाता है। तो जब तीसरे किसी दो शब्दों के बीच किसी तीसरे का बोध होता है तो वहाँ पे जो है बहुव्रीहि समास हो जाता है। तो पंचानवे पंचानन में जो है बहुव्रीहि समास भी हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा, ये इसमें संधि भी है और समास भी है। चौथा नंबर प्रश्न है, आजन्म शब्द का समास बताइए। तो आजन्म शब्द में जो है अव्ययी भाव समास हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। और इसमें देख लीजिए अव्ययी समा अव्ययी भाव समास क्या होता है, तो यह समास, इस समास में पहला और पहला या जो पूर्व पद होता है वो अव्यय होता है और इसका अर्थ प्रधान होता है, ठीक है। अव्यय के संयोग से समस्त पद भी अव्यय बन जाता है, इसमें जो है पूर्व पद प्रधान होता है, ठीक है। या ऐसा भी कर सकते हैं, जिन शब्दों पर लिंग, कारक, काल आदि से कोई भी प्रभाव न पड़े, जो अपरिवर्तित रहे उसे जो है अव्यय कहलाता है, ठीक है। अव्ययी सवा अव्ययी भाव समास में एक और ट्रिक जान लीजिए कि उसमें जो है पहला पद में जो है अन हुआ, आ हुआ, प्रति हुआ, यथा हुआ, भर हुआ, हर हुआ, ये सब जहाँ पे भी आए जिस शब्द में, तो वहाँ पे जो है अव्ययी भाव समास हो जाता है, ठीक है। यहाँ पे देख लीजिए, आजन्म में आ है पहले, यथामति यथा है, ठीक है, देख लीजिए यथा है, और प्रतिदिन में प्र है, ठीक है। तो यहाँ पे जहाँ पे अनु, आ, प्रति, यथा, भर, हर जो आए तो वहाँ पे जो है अव्ययी भाव समास हो जाता है। यह इसका एक पहचान है, शॉर्टकट में जान लीजिए। पंद्रह नंबर प्रश्न है, पैर फैलाकर सोना मुहावरे का सही अर्थ चुनिए। तो सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, निश्चिंत होकर सोना, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा।
सोलह नंबर प्रश्न है, शोभित कर नवनीत लिए घुट रुन चलत रेणुतन मंडित मुख दधिलय लिए, इन पंक्तियों में कौन सा रस है? तो सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, वात्सल्य रस। ठीक है, वात्सल्य रस हो जाएगा यहाँ पे। तो वात्सल्य रस को थोड़ा सा देख लीजिए आप लोग। वात्सल्य रस में जो है माता का पुत्र के प्रति प्रेम, बड़ों का छोटों के प्रति प्रेम, गुरु का शिष्यों के प्रति प्रेम, बड़े भाई या बहन का छोटे भाई बहन के प्रति प्रेम स्नेह कहलाता है। यही स्नेह जो है परिपुष्ट होकर जो है वात्सल्य रस कहलाता है। ठीक है, तो जैसे अगर किसी भी दोहा या पंक्ति में ये माता और पुत्र का प्रेम और बड़े भाई का छोटे भाई का प्रेम, ठीक है, ऐसा जब कहीं भी दिखाई दिए तो वहाँ पे जो है वात्सल्य रस हो जाएगा। ठीक है, और वात्सल्य रस का अस्थाई भाव जो होता है वात्सलता या अनुराग होता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाएगा। और इसमें देख लीजिए, कभी कभी पूछ देता है रस से कितने भेद हैं, तो मुख्य रूप से जो है हिंदी में रस के नौ प्रकार माने जाते हैं। ठीक है, और वर्तमान में ग्यारह हैं, लेकिन ठीक है नौ ही माने जाते हैं। ठीक है, दसवां जो नंबर है आप लोग देख सकते हैं, ये दसवां नंबर जो है वात्सल्य रस और भक्ति रस, इन दोनों रसों का गणना नहीं किया जाता है। ठीक है, तो नौ रस ही माना जाता है, नौ रस ही माना जाता है। ठीक है, और इसमें एक प्रश्न और बनता है, ये अस्थाई भाव पूछ लेता है। ठीक है, अस्थाई भाव जैसे श्रृंगार रस का रति, प्रेम, हास्य का हास, करुण का शोक, तो इसको भी आप लोग याद रखिएगा। और इस, इसको भी याद रखिएगा कि रस के कितने प्रकार हैं। ठीक है, और उदाहरण देखकर जो है इसमें से आप लोग समझ सकते हैं। ठीक है, और इसको जो है आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और इसको आप लोग अच्छी तरीके से एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, संविधान को हिंदी में कहा गया है तो क्या कहा गया है? तो इसको जो है ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, राजभाषा कहा गया है। ठीक है, संविधान में हिंदी को जो है राजभाषा कहा गया है। और इसमें देख लीजिए थोड़ा सा, संविधान सभा ने लंबी चर्चा के बाद चौदह सितंबर सन उन्नीस सौ उनचास को हिंदी को भारत की राजभाषा स्वीकार किया गया था इसमें, ठीक है। और इसके बाद संविधान में अनुच्छेद 343 से लेकर के तीन सौ इक्यावन तक राजभाषा के संबंध में व्यवस्था की गई है, ठीक है। अनुच्छेद भी कभी-कभी पूछ देता है कि हिंदी को किस अनुच्छेद के अंतर्गत रखा गया है, तो 343 से तीन सौ इक्यावन के बीच रखा गया है, ठीक है। और संविधान की धारा 343 आर्टिकल एक के अनुसार भारतीय संघ की राजभाषा हिंदी एवं दे-, देवनागरी लिपि है, ठीक है। तो इसमें दो तीन पॉइंट्स बनता है, इसको जो है आप लोग अच्छी तरीके से याद रखिएगा।
अट्ठारह नंबर प्रश्न है, सही वाक्य का चयन कीजिए। तो सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, सही वाक्य है। आप असफल हो गए तो क्या करोगे, ये बिल्कुल सही है। और इसमें देख लीजिएगा आप लोग जो है, शायद आप असफल हो गए तो फिर क्या करोगे, कोई बना सेंटेंस नहीं बन रहा है। मानो शायद आप अफसर असफल हो गए तो क्या करोगे, मतलब कोई सेंटेंस इसमें से नहीं निकल रहा है, तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। उन्नीस नंबर प्रश्न है, नीचे दिए गए वाक्य के लिए एक उपयुक्त शब्द चुनिए। तो पुरुष एवं स्त्री का जोड़ा जो कहलाता है ये दंपत्ति कहलाता है, ठीक है। पति पत्नी बहुत लोग लगा के चले जाते हैं या युगल लगा के चले जाते हैं, तो ये बिल्कुल ये सब गलत है, ठीक है। तो दंपत्ति आपका ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। बीसवां नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है? तो सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, गेहूँ पिस रहा है, ठीक है। गेहूँ पिस रहा है ये अकर्मक क्रिया है। और अकर्मक सकर्मक थोड़ा सा आप लोग देख लीजिए। अकर्मक क्रिया जो होता है, अकर्मक क्रिया वहाँ पर होती है जहाँ कर्ता द्वारा किया गया कार्य किसी अन्य चीज़ को प्रभावित नहीं करता है। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं, जैसे नाम से ही पता चल रहा है, अकर्मक मतलब कर्म उपस्थित नहीं है, ठीक है। अकर्मक कर्म उपस्थित नहीं है, ठीक है, कर्म उपस्थित नहीं है। जब किसी वाक्य में कर्ता हो, क्रिया भी हो, लेकिन कर्म ना हो तो वहाँ पर अकर्मक क्रिया होती है, ठीक है। कर्ता हो, क्रिया हो, लेकिन कर्म ना हो तो वहाँ पे जो है अकर्मक क्रिया होती है। जैसे आप लोग देख सकते हैं, उसैन बोल्ट, उसेन बोल्ट दौड़ता है, मतलब दौड़ नहीं रहा है वर्तमान, दौड़ता है। इस वाक्य में उसेन बोल्ट करता है, काम कर रहा है और दौड़ना क्रिया है, लेकिन इसका प्रभाव और किसी चीज़ पर नहीं पड़ रहा है, इसलिए यहाँ पर जो है अकर्मक क्रिया हो जा रही है, ठीक है। तो ये आप लोग समझ गए। और सकर्मक क्रिया जो होती है, सकर्मक क्रिया उस प्रकार की क्रिया होती है जिसमें कर्ता द्वारा किया गया कार्य किसी अन्य चीज़ को प्रभावित करता है, ठीक है। तो वहाँ पर जो है सकर्मक क्रिया होती है। या दूसरे शब्दों में इसको हम कह सकते हैं, जब किसी वाक्य में कर्ता, क्रिया और कर्म तीनों उपस्थित हों, कर्ता, क्रिया, कर्म तीनों उपस्थित हो, तो वहाँ पे जो है सकर्मक क्रिया होती है। जैसे राहुल ने केला खाया, ठीक है, इस वाक्य में राहुल कर्ता है, खाया क्रिया है और केला यहाँ पे कर्म है, ठीक है। लेकिन यह कौन सी क्रिया है, सकर्मक है या कर्मक, लेकिन इस वाक्य में कर्ता, क्रिया और कर्म तीनों उपस्थित हैं, यहाँ पे जो है सकर्मक क्रिया हो जाएगी, ठीक है। तो आप लोग समझ गए होंगे। इक्कीस नंबर प्रश्न है, कविता शिक्षण का प्रमुख अंग है। तो कौन सा उत्तर सही हो जाएगा? कविता शिक्षण का प्रमुख अंग है, तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, भावबोध, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा।
बाईसवां प्रश्न है, वह कौन सा वाचन है जो गद्य में प्रयुक्त होता है परंतु पद्य में नहीं होता है? ठीक है, वह कौन सा वाचन है जो गद्य में प्रयुक्त होता है परंतु पद्य में नहीं होता है? तो सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, मौन वाचन जो है वो गद्य में प्रयुक्त होता है, पद्य में नहीं होता है मौन वाचन। ठीक है, आप लोग पाठ पाठ पाठचर्या बनाए होंगे तो उसमें जो है देखे होंगे कि गद्य में जो है मौन वाचन कराया जाता है लेकिन पद्य में नहीं कराया जाता है। तेईस नंबर प्रश्न है, जिस विधि से पहले उदाहरण प्रस्तुत किया जाता है उसे कहते हैं, तो उसमें जो है क्या कहा जाता है, आगमन विधि होता है। ठीक है, आगमन विधि में पहले उदाहरण को किया बताया जाता है, किसी चीज़ को पढ़ाने से पहले उदाहरण बताया जाता है, फिर बाद में उसको एक्सप्लेन किया जाता है। और निगमन विधि में पहले एक्सप्लेन कर दिया जाता है, फिर बाद में एग्जाम्पल बताया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ये आपका सही हो जाएगा। चौबीस पच्चीस नंबर है, इसमें जो है आपको विलोम शब्द सही करना है। तो पहला है जो इसमें आकर्षित का, आकर्षित का विलोम क्या हो जाएगा, तो आकर्षित का हो जाएगा अनाकर्षित। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ये आपका इसमें सही हो जाएगा। और गणतंत्र का, गणतंत्र का क्या होगा, गणतंत्र का राजतंत्र हो जाता है। ठीक है, बहुत लोग लोकतंत्र लगा के चले आते हैं, गलत हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे राजतंत्र हो जाएगा, तो इसमें भी ऑप्शन ए सही हो जाएगा। छब्बीस नंबर प्रश्न है, हिंदी शिक्षण में डाल्टन पद्धति के दौरान विद्यार्थी स्वप्रेरणा से कार्य करते हैं। ठीक है, जो डाल्टन की शिक्षण पद्धति थी तो उसमें अगर हिंदी में इसका उपयोग किया जाए तो विद्यार्थी जो है स्वप्रेरणा से कार्य करते हैं, तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। सत्ताईस नंबर प्रश्न है, प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा शिक्षण का उद्देश्य नहीं है, नहीं है कह रहा है, तो विद्यार्थियों को सुलेख और सूत्रलेख लिखने में सक्षम बनाना, यही जो है हिंदी का कोई ऐसा उद्देश्य नहीं है कि खाली सुलेख और सूत्रलेख ही बताया जाए। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। अट्ठाईस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से दंतव्य वर्ण कौन सा है? तो दंतव्य वर्ण कौन सा होता है, तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। तय वर्ग के सभी अक्षर, तय वर्ग, ठीक है, तय वर्ग में कौन कौन सा आता है, तय हो गया, थ, त, थ, द, ध, न। ठीक है, ये जो तय वर्ग के होते हैं ये दंतव्य वर्ण होते हैं, और इसमें एक और आ जाता है औ। ठीक है, औ भी जो है दंतव्य वर्ण में आता है। ठीक है, तो तय वर्ग के सभी अक्षर और औ जो होता है ये दंतव्य वर्ण होते हैं, त, थ, द, ध, न और औ। उनतीस नंबर प्रश्न है, इदन्नम, इदन्नम किसकी रचना है? तो इदन्नम जो है वो रचना है आपका मैत्रेयी पुष्पा का। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा, कई बार पूछा है इदन्नम, इदन्नम तो मैत्री, मैत्रेयी पुष्पा का है, तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा।
द्विवेदी युग नामकरण किया गया है तो किसके नाम पे किया गया है? तो द्विवेदी युग का नामकरण जो किया गया है वो महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम पे किया गया है। तो ऑप्शन नंबर आपका सी सही हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये रहे आपके महत्वपूर्ण तीस प्रश्न जो आपके सभी एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर भी कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद।